हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे chapter four getting to know plants के question answers along with extra questions. तो चलिए देखिए क्या है हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास correct the following statements and rewrite them in your notebook. Means हमने यहाँ पे जो स्टेटमेंट्स गिवन है उनको करेक्ट करना है और हमारी कॉपी के अंदर उनको लिखना है। तो जो फर्स्ट स्टेटमेंट है देखिए उसके अंदर क्या करेक्शन है। स्टेटमेंट है stem absorbs water and mineral from the soil. यहाँ पे आपको बता रहे हैं कि जो स्टेम है वो क्या करती है, वाटर एंड मिनरल को सॉइल से क्या करती है, एब्जॉर्ब करती है। तो आपको पता है कि जो स्टेम होती है ये तो सॉइल के ऊपर होती है, सॉइल के अंदर नहीं होती है बच्चे। तो यहाँ पे हम स्टेम को किस वर्ड से रिप्लेस करेंगे, यहाँ पे आंसर में आ जाएगा रूट। जो रूट होती है वो एब्जॉर्ब करती है water and minerals from the soil, ना कि स्टेम करती है। तो ये इसकी करेक्शन थी बच्चों। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास leaves hold the plant upright. जो प्लांट है उसको सीधा रखती है, स्ट्रेट रखती है, लीफ इसमें हेल्प करते हैं। मीन्स वो आपको कह रहे हैं कि जो लीफ होते हैं वो प्लांट को सीधा रखते हैं। आपको क्या लगता है, आप पढ़ के आए हो ना ये चैप्टर, तो यहाँ पे लीफ जो है ये नहीं आएगा, जो स्टेम है ये प्लांट को ऐसे सीधा, आपको पता है कि जो स्टेम है यही ऊपर को सीधे सीधे ऐसे चलती है ना बच्चे, तो स्टेम क्या रखती है, प्लांट को अपराइट रखती है, ना कि लीफ रखते हैं। यहाँ लीफ को रिप्लेस करके हम क्या कर देंगे, स्टेम लिख देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास roots conduct water to the leaves. क्या कह रहे हैं आपको कि जो लीफ तक वाटर है, आपको पता है कि जो रूट्स होती हैं वो पानी को एब्जॉर्ब करके देती हैं प्लांट को। तो यहाँ पे ये स्टेम आ गई बच्चों, यहाँ पे ये मान लीजिए कोई लीफ है, तो वो कह रहे हैं कि जो रूट होती है ये वाटर को कंडक्ट करता है लीफ तक। मीन्स रूट जो है ये पानी को लेके जाती है लीफ तक। तो ये क्या है, गलत स्टेटमेंट है। रूट थोड़ी ना लेके जाएगी, रूट तो मिट्टी के अंदर है बच्चे, लीफ होते हैं मिट्टी के बाहर। तो आपको इसके अंदर क्या करेक्शन करनी है, रूट को यहाँ से कट करके हमने यहाँ पे स्टेम वर्ड लगाना है, क्योंकि जो स्टेम है यही क्या करती है, हेल्प करती है सारे पार्ट्स तक वाटर को क्या करेगी, ट्रांसपोर्ट करेगी, क्योंकि स्टेम के अंदर क्या होते हैं, जाइलम टिश्यू होते हैं। आप हायर क्लासेस में जाके इसको देखने वाले हो, ठीक है बच्चे। नेक्स्ट है हमारे पास the number of petals and sepals in a flower is always equal. कोई भी फूल है उसके अंदर जो कलर वाली पत्तियां होती हैं, कलर्ड, ठीक है, जैसे रोज़ प्लांट है उसके पिंक कलर के जो लीफ होते हैं वो पेटल्स होते हैं, उसके नीचे ऐसे छोटे छोटे से ग्रीन कलर के जो लीफ होंगे ना उसको सेपल बोल देते हैं, ठीक है बेटा। जैसे ऐसे आप देखोगे कोई फूल, उसके नीचे ग्रीन कलर की जो पत्तियां होती हैं बेटा उसको हम सेपल कहते हैं, जो ये रेड वाली हैं इसको पेटल।
तो आपके पास उन, वो हमें बोल रहे हैं क्वेश्चन के अंदर कि जो नंबर होता है पेटल का और सेपल का ये इक्वल होता है। तो ये कोई ज़रूरी नहीं होता है बेटे, बहुत टाइप के फ्लावर हैं हमारे पास। हो सकता है कुछ ऐसे फूल हों जिनमें उनका नंबर इक्वल हो, लेकिन ये सभी फूलों के लिए एप्लीकेबल नहीं हो सकता क्योंकि बहुत वैरायटी है हमारे पास। ये कोई क्या है, ज़रूरी नहीं है कि सेपल और पेटल का नंबर इक्वल हो। अगर आपके पास सेपल फाइव है तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि पेटल भी फाइव ही हो, ठीक है। तो ये डिफरेंट हो सकती हैं। The number of petals and sepal in a flower may be different. ये क्या हो सकती हैं, डिफरेंट हो सकती हैं इन डिफरेंट प्लांट्स। ये ज़रूरी नहीं है कि ऑलवेज नहीं इक्वल हो सकती, कभी-कभी हो सकती है। ऑलवेज वर्ड यहाँ पे नहीं आना था, मे बी यहाँ पे आप इसको ऐसे करेक्ट करके लिख, लिखोगे आपकी कॉपी के अंदर। नेक्स्ट है बेटा, if the sepals of a flower are joint together means its petal are also joint together. Means वो कह रहे हैं आपको कि अगर पेटल्स जुड़ी हुई हैं, पेटल्स एक दूसरे से ऐसे बिल्कुल जुड़ी हुई हैं, ज्वाइंट हैं, ठीक है, तो उसकी जो पेटल्स हैं वो भी क्या होंगी, ज्वाइंट होंगी। तो ये भी क्या है, कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर उसकी सेपल्स जुड़ी हुई हैं तो उसकी पेटल भी जुड़ी हो, तो ये हो भी सकता है, नहीं भी। कुछ फूल हो सकते हैं, इतने सारे तो फूल हैं बेटा दुनिया में, आपने देखे भी नहीं होंगे कुछ फूल तो। हो सकता है कि इतने फूलों में से कोई ऐसा फूल मिल जाए जिसकी सेपल और पेटल दोनों ही ज्वाइंट हो, लेकिन ये सभी के लिए पॉसिबल नहीं होगा। तो क्या है, if the sepal of a flower are joint together then its petal may और may not be joint together, हो भी सकती हैं, नहीं भी हो सकती हैं, ठीक है बेटे, इसको आप ऐसे करेक्ट कर लोगे। नेक्स्ट है, if the petals of a flower are joint together, अगर फूल की पेटल्स जुड़ी हुई हैं then the pistil is joint to the petals. Means उसके अंदर जो पिस्टल पार्ट है, पिस्टल क्या होता है बेटे, ये फीमेल पार्ट है फूल के अंदर। जैसे कोई फूल हो, जैसे ये फूल है, ठीक है, मैं अभी आपको इसका डायग्राम बता के सारा, ये मान लो उसकी सेपल्स आ गई, ठीक, डिफरेंट कलर से आपको ये बता देती हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। मान लीजिए ये इसका फीमेल पार्ट है ब्लू कलर से जो मैंने बनाया, इसी को पिस्टल बोलते हैं, जो ब्लू वाला बनाया ना हमने, ये पिस्टल है, ठीक है बेटा। तो क्वेश्चन है कि if the petals of a flower are joint, अगर उसकी पेटल बोल रहे हैं कि अगर ज्वाइंट हैं तो उसकी पिस्टल भी पेटल से जुड़ी होगी, तो ये कोई भी ज़रूरी नहीं है। हो सकता है कि कोई एक फूल के अंदर ऐसा हो, लेकिन सभी फूलों में ऐसा नहीं होता। आपने डिफरेंट डिफरेंट फूल देखे हैं तो आपको कभी ऐसा फूल दिखा भी नहीं होगा कि जिसके अंदर पिस्टल जुड़ी होगी पेटल से। हो सकता है कि कोई फूल हो एक आधा, ठीक है ना, तो सभी फूलों के लिए थोड़ी ना ऐसा है हमारे पास, ठीक है बच्चे। तो नेक्स्ट है, draw a leaf, a tap root, a flower you have studied for table 4.3। हमने यहाँ पे एक लीफ बनाना है, एक टैप रूट बनानी है और एक फूल बनाना है जो आप आपकी बुक में टेबल गिवन है 4.3 में। तो आपको अगर ये टेबल के बारे में नहीं पता है तो आप देखोगे कि उस टेबल के अंदर आपको फूल दिया गया है, फ्लावर कौन सा दिया गया है, रोज़ दिया गया है और उसकी सेपल पेटल का सारा आपको डिस्क्रिप्शन दी है कि उसके अंदर कितनी पेटल्स हैं, कितनी सेपल्स हैं, ठीक है ना, ज्वाइंट हैं या सेपरेट हैं, ये सारा टेबल आपका बना हुआ है, आप देख सकते हो आपकी बुक के अंदर, ठीक है। ऐसे टेबल के अकॉर्डिंग हमने एक फूल बनाना है, मीन्स वो जो उस टेबल में फूल का आपको डिस्क्रिप्शन गिवन है वो रोज़ का फूल है। तो अगर आपको टेबल 4.3 के अकॉर्डिंग ड्रॉ करना है तो आप यहाँ पे रोज़ का फूल एक ड्रॉ करके दिखाओगे, ठीक है बेटा। तो ड्रॉ ए लीफ, हमने यहाँ पे एक लीफ ड्रॉ करना है। तो ये एक लीफ है आपके सामने, तो आप देखो कि इसके अंदर जो सेंटर में ये वाली लाइन है ना, ये वाली, इसको हम बोलते हैं मिडरिब, और इसके अंदर जो ये पतली पतली सी ऐसे लाइन निकल रही है इनको हम वेन्स बोल देते हैं बेटा, ठीक है। ये सारी वेन है। इसके बाद इसके अंदर और भी वेन्स होंगी ऐसे साइड में, ठीक है, ऐसे पूरा वेन्स हैं इसके अंदर। तो इसकी और भी हम लेबलिंग कर सकते हैं, जैसे कि इसका जो ग्रीन पार्ट है, जितना भी फूल के अंदर ग्रीन वाला पार्ट दिख रहा है आपको, इसको हम लैमिना बोल देते हैं बेटा, ये लैमिना होता है। और उसके बाद इसकी जो डंडी होती है ना लीफ की, उसको हम पिटियोल बोल देते हैं। यहाँ पे ड्रॉ नहीं की गई है, उसको हम पिटियोल बोलते हैं, जिससे ये लीफ स्टेम से जुड़ा होगा, ठीक है। यहाँ पे साइड पे अगर स्टेम है उससे ही जुड़ता है ना लीफ, तो उसकी जो डंडी है लीफ की, कई बार आप पत्ता तोड़ते हो तो डंडी के समेत तोड़ते हो तो वो डंडी को पिटियोल बोल देते हैं हम, स्टॉक अगर आप उसको सिंपल बोलो, लेकिन अगर हम साइंटिफिकली उसका नेम देखें तो पिटियोल होगा। तो ग्रीन पार्ट लेमिना है बेटा, और उसकी जो बाउंड्री है लीफ का जो बाहर वाला बाउंड्री, उसको हम बोल देते हैं मार्जिन, ठीक है। तो ये लेबलिंग है आपके लीफ की। आपको दो पार्ट ऑलरेडी यहाँ पे लेबल थे और कुछ पार्ट्स मैंने आपको लेबल करके दिखाए, तो आप कोई भी लीफ बना के उसकी लेबलिंग करोगे अगर आपको ड्रॉ करने के लिए आया है। उसके बाद टैप रूट हमने बनानी है। ये आपके पास बेटा एक टैप रूट है। टैप रूट क्या होती है? टैप रूट के अंदर एक मेन रूट होती है आपके पास, ये सेंटर में, ठीक है। ये मेन रूट आ गई, ये मान लीजिए आपकी सारी मेन रूट है, और इस मेन रूट से निकलती हैं साइड में छोटी सी रूट्स, जिसको हम प्राइमरी रूट्स बोल देते हैं। मान लीजिए ये रूट्स निकली साइड में, ठीक है। इसको ध्यान से देखो बेटा, डायग्राम को समझना है हमने। तो आप देखो कि यहाँ पे भी ये मेन रूट है और इस मेन रूट से ये साइड में जो रूट्स निकलती हैं इन्हें हम प्राइमरी रूट्स का नेम दे देते हैं। ये है बेटा प्राइमरी रूट।
और प्राइमरी जो रूट होती हैं इनसे भी आगे फिर रूट्स निकलती हैं छोटी छोटी सी, ये साइड में, ठीक है, ये लीजिए। तो ये अगर इसके प्राइमरी रूट से जो रूट निकलेंगी उसको हम बोल देते हैं सेकेंडरी रूट्स। मान लीजिए ये प्राइमरी रूट से निकलने वाली रूट्स क्या होती हैं, सेकेंडरी रूट्स होती हैं। और अगर सेकेंडरी से भी कोई रूट निकले वो टर्शरी होती है। ऐसे करके इनकी डिवीज़न होती है। तो ये एक टैप रूट सिस्टम होता है बेटे। टैप रूट के अंदर हमारे पास एक मेन रूट होती है जो निकलती है स्टेम के बेस से। यहाँ पे ऊपर स्टेम आ जाएगी, उसके बेस से एक मेन रूट निकलनी है, उसके बाद बाकी की जो रूट्स हैं वो साइड में निकलेंगे। आप देखो ये डायग्राम बिल्कुल सिमिलर है, यहाँ पे जो इस ट्री के रूट का सिस्टम आपको गिवन है और यहाँ पे जो मैंने डायग्राम आपको बना के दिखाया है। तो ऐसे आप लेबल करके आपका आंसर आप दे सकते हो। नेक्स्ट है बेटा गिवन है, उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे फूल बनाना है, ठीक है। उसमें आपको बताया कि आपके पास फाइव सेपल्स हैं, ठीक है, ऐसे ही फाइव पेटल्स हैं। तो बेटा जो रोज़ का फूल होता है इसकी बहुत वैरायटी है हमारे पास, ठीक है। जैसे आपको टेबल 4.3 में उन्होंने पेटल का नंबर फाइव ही बोला है, तो आप सोचोगे कि जो आपने रोज़ का फूल देखा उसमें तो बहुत सारी पेटल्स होती हैं। तो ऐसे बेटा हमारे पास अगर वाइल्ड जो हमारे पास रोज़ होता था ना, अभी भी होगा, उसके फाइव ही पेटल हैं। आजकल तो हमारे पास बहुत टाइप के रोज़ आ गए हैं, हाइब्रिड रोज़ आ गए हैं, उनकी जो पेटल का नंबर है डिफरेंट है। Means petal different different species हैं बेटा हमारे पास, हर एक चीज़ के अंदर बहुत वैरायटी है। तो ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट पेटल का नंबर हो सकता है, फाइव से लेके इन्फिनिटी तक बहुत सारा मैनी तक नंबर जा सकता है। और सेपल्स इनकी क्या होती हैं, सेपरेट होती हैं, सेपल्स सेपरेट होती हैं, ठीक है। जैसे कि आपको सेपरेट कैसे, एक ये गई सेपल, ठीक है, एक इधर है अलग से, एक इधर चली गई अलग से, बिल्कुल वो फ्री हैं एक दूसरे से, कोई उनका एक दूसरे से कनेक्शन नहीं है, तो बिल्कुल फ्री हैं, ऐसे एक जुड़ी नहीं हुई है। कुछ कई बार आपने ऐसे देखा भी होगा, अगर वो ऐसे होती हैं, कई बार आप देखोगे कि सेपल्स ऐसे होती हैं तो ये जुड़ी हुई हैं, देखो ये सारी जुड़ी हुई हैं एक दूसरे से, यहाँ बस इतनी सी ही खुली हैं। बाकी आप इनको देखो तो ये पूरा पत्ता बिल्कुल फ्री है एक दूसरे से, तो ये फ्री और सेपरेट इसको वर्ड में हम लिखते हैं कि इसकी जो सेपल्स हैं ये सेपरेट हैं बेटा। सेम वे इसकी जो पेटल्स हैं वो भी क्या हैं, सेपरेट ही हैं, फ्री हैं। तो ऐसे आपने एक फूल बनाना था जो है रोज़, तो जो जो आपको टेबल में गिवन था उसके अकॉर्डिंग आप वो फूल ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है जी। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन है, can you find a plant in your house और in your neighbourhood which has a long but weak stem, write its name, in which category will you place it. कोई प्लांट आपने अपने घर में देखा हो या नेबर के घर में देखा हो जिसकी लॉन्ग स्टेम है लेकिन वो स्टेम बहुत वीक है, कोई ऐसा प्लांट आपने देखा हो जिसकी स्टेम बहुत लॉन्ग तो है लेकिन वीक है और उसका नेम बताना है आपने, ठीक है, और वो कैस, किस कैटेगरी में आएगा। आप पढ़ के आए हो ना आपकी बुक के अंदर हर्ब्स हैं, श्रब्स होते हैं, ट्रीज होते हैं, क्लाइंबर्स हैं, क्रीपर्स हैं, तो ये हमारे पास कैटेगरी होती हैं प्लांट्स की। तो आपने जो प्लांट का नेम यहाँ पे देने वाले हो तो वो किस कैटेगरी में आने वाला है तो उसका भी आपने बताना है। जैसे कि मैंने हमारे घर के अकॉर्डिंग आपको आंसर दिया है कि हमारे घर में एक लॉन्ग और वीक स्टेम वाला प्लांट है जो कि मनी प्लांट है, ठीक है, ये कॉमन है, हर एक ऑलमोस्ट सभी के घर में होता है या नेबर के घर में तो ज़रूर होगा। तो इसकी जो स्टेम है बहुत लॉन्ग होती है और वीक होती है, इसको ना हेल्प चाहिए होती है क्लाइंब करने के लिए, तो ये क्लाइंबर कैटेगरी में आता है। ऐसे इसकी जो स्टेम है बहुत वीक होने की वजह से ना तो ये अपराइट नहीं जा सकती, सीधा सपोर्ट नहीं मिल पाती इसको भी, ये और स्टेम्स की तरह ऐसे हवा में अपराइट रहे, तो इसको एक सपोर्ट की ज़रूरत होती है। तो हम कई बार इसके साथ एक स्टिक लगा देते हैं, ठीक है ना, घर में, या इसको एक धागे से इसकी स्टेम को धागा बांध के किसी ऊंची जगह पे उसको क्या कर देते हैं, टाई कर देते हैं, ताकि ये उसके ऊपर ऐसे ऐसे करके चढ़ती जाए, है ना। आपने देखा भी होगा, ऐसे इसके लीफ लगा देते हैं साइड में ताकि आपको थोड़ा और क्लियर हो जाए। तो ऐसे कोई भी और आपको लगता है कि प्लांट आपने देखा है जिसकी लॉन्ग और वीक स्टेम है, तो वो क्या कर सकते हो बेटा, आप यहाँ पे नेम गिवन कर सकते हो, ठीक है जी। नेक्स्ट है what is the function of a stem. Stem का फंक्शन क्या है? स्टेम जो है प्लांट के अंदर वो क्या काम करती है? एक तो वाटर एंड मिनरल को वो ट्रांसपोर्ट करती है। रूट तो पानी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, मिनरल को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, लेकिन उस पानी को, उन मिनरल को हर एक पार्ट तक कौन लेके जाता है? स्टेम लेके जाती है। और उसके बाद जो स्टेम होती है ये ब्रांचेस को, लीव्स को, फ्लावर्स को, फ्रूट, बर्ड्स को क्या करती है? सपोर्ट करती है बेटे, ठीक है। आप देखोगे कि स्टेम के ऊपर ये ब्रांचेस लगी होती हैं, लीफ लगे होते हैं, फूल लगते हैं, फ्रूट लगते हैं, सभी चीज़ों को पकड़ के रखती है स्टेम, सपोर्ट करती है उनको। ऐसे नहीं है कि वो कहे कि नहीं मेरे ऊपर नहीं लगना, आपने सपोर्ट करके रखती है ना सभी को अच्छे से। उसके बाद प्लांट जो है ये सीधा रहे, स्ट्रेट रहे, हवा में भी कई बार देखते हो आपकी प्लांट जो है सीधे ही खड़े रहते हैं, ये किसकी वजह से होता है? ये स्टेम की वजह से होता है। तो ये स्टेम का फंक्शन है बेटे। और उसके अलावा कोई और फंक्शन आपको याद आता है तो आप वो भी लिख सकते हो, जैसे कि कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जिनकी स्टेम क्या करती है, फूड को स्टोर करती है, जैसे कि पोटैटो ही है, ये एक अंडरग्राउंड स्टेम है, ठीक है। ऐसे बहुत सारी और भी स्टेम्स हैं जैसे स्वीट पोटैटो, ये सारी चीज़ें जो हैं ये फूड स्टोर करती हैं। स्टेम जो है ये फूड को स्टोरेज का भी काम करता है। एक पॉइंट और ऐड कर सकते हो, स्टेम क्या करती है, स्टोर करती है फूड।
In many plants. ठीक है बेटा, ये सभी प्लांट में नहीं, कुछ हमारे पास प्लांट्स हैं उनके अंदर। उसके बाद which of the following leaves have reticulate venation. यहाँ पे आपको कुछ प्लांट्स गिवन हैं, इनके आपको लीफ भी पक्का पता होंगे कि कैसे होते हैं। हमने बताना है कि कौन से ऐसे प्लांट हैं जिनके लीफ के अंदर रेटिकुलेट विनेशन होती है। बेटे सबसे पहले आपको तो ये पता होना चाहिए कि रेटिकुलेट विनेशन होती क्या है हमारे पास। तो आपके पास ये डायग्राम भी गिवन है, लेकिन इतना अच्छे से नहीं शायद इसमें क्लियर हो रहा है। जैसे कि ये वाला जो लीफ है ये ग्रास जैसा दिखता है आपको, देखो तो ग्रास को अगर आप ध्यान से देखो कई बार तो उसकी जो उसके अंदर ऐसे लंबी लंबी सी लाइन होती है, तो ये पैरेलल विनेशन होती है। अगर आप कोई पीपल का पत्ता देखते हो, बनियन ट्री का, तो उसके अंदर जो यहाँ पे मैं ड्रॉ अलग से करूँगी यहाँ पे ताकि क्लियर हो, तो ऐसे इसके अंदर आपको ये तो ज़रूर दिखती हैं वेन, लेकिन इन वेन से आगे भी ऐसे साइडों में छोटी छोटी सी वेन्स निकली होती हैं। कभी ध्यान दिया हो पत्ते के अंदर देखा है, ऐसे पूरा नेटवर्क बना होता है। Have you seen this network? तो ऐसे ये पूरा नेटवर्क जो है ना, इसी को तो बोल देते हैं हम रेटिकुलेट वेनेशन। तो आपके पास यहाँ पे जो प्लांट्स गिवन हैं उनके आपको लीफ तो पक्का देखे होंगे, तो आपको लगता कौन से प्लांट के लीफ रेटिकुलेट वेनेशन के लगते हैं। जैसे वीट प्लांट है उसका भी लीफ थोड़ा ऐसा होता है, पैरेलल वेनेशन होता है, ये पैरेलल वाला है। तुलसी का होगा हमारे पास रेटिकुलेट, मेज़ का भी जो पत्ता होता है उसके अंदर पैरेलल वेनेशन होती है बेटा, ग्रास के अंदर भी पैरेलल, कोरिएंडर के अंदर रेटिकुलेट are लिख दिया मैंने, चाइना रोज के अंदर भी रेटिकुलेट, जिसके ऊपर आर लिखा है वो रेटिकुलेट वेनेशन के हैं, जिसके ऊपर पी लिखा है वो पैरेलल, लेकिन क्वेश्चन के अंदर सिर्फ उन्होंने आपको रेटिकुलेट ही पूछा है। The leaf of tulsi, coriander and China rose have reticulate venation, whereas जो बच गई हमारे पास वीट, मेज, ग्रास, इनके अंदर होती है पैरेलल वेनेशन। क्लियर? ये आपने ऐड करनी है लाइन तो कर सकते हो, नहीं करनी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि उन्होंने सिर्फ आपको रेटिकुलेट वेनेशन वाले ही लीफ को चूज करने को बोला है। नेक्स्ट है, if a plant has fibrous root, what type of venation do its leaves have? उन्होंने बोला है कि अगर कोई प्लांट के पास फाइब्रस रूट्स हैं तो उसके लीफ के अंदर विनेशन कैसी होगी। तो बेटे आपको एक बात यहाँ पे क्लियर करने वाली हूँ मैं कि अगर हमारे पास फाइब्रस रूट है, फाइब्रस रूट कौन सी होती है कि एक ही पॉइंट से बहुत सारी रूट्स निकलती हैं। अभी हम पीछे टैप रूट देखी थी ना, टैप रूट की तो एक मेन रूट होती थी ऐसे करके, फिर उसमें से साइडों में से रूट निकलती थी। अगर तो हमारे पास फाइब्रस रूट है तो ऑलवेज इसके जो लीफ होते हैं वो पैरेलल विनेशन करते हैं। तो आप क्या करते हो, आप एफ बी तो बहुत चलाते हो, फेसबुक, ठीक है। तो एफ मान लीजिए आपका फाइब्रस है, बी को उल्टा कर दो, बी को उल्टा कर दिया तो ये पी बना दिया हमने, ये बी, पी, बी वाला जो नीचे वाला पार्ट है इसको ऊपर कर दो, एफ बी को थोड़ा सा हमने चेंज कर दिया, यहाँ पे ये एफ पी बना दिया ताकि आपको ये याद रहे। Fibrous root means parallel venation. तो अगर टैप रूट होगा तो उसका कौन सा विनेशन होगा, अभी आपको पता चल गया होगा, टी आर कर देना आपने, ठीक है, टी आर कर देना, ठीक है बेटा। तो ये आ गया आपका रेटिकुलेट विनेशन। जो टीचर होते हैं बहुत ही ज़्यादा क्या होते हैं, कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। तो कॉम्प्लिकेटेड विनेशन का सिस्टम किसका होता है, रेटिकुलेट। आप ही बताती हूँ, जिसको याद करने का तरीका बताऊँ क्या, मैंने इसको ऐसे ही याद किया था जब मैं आपकी क्लास में थी। तो ये इसका रेटिकुलेट विनेशन अगर हो तो क्या नेटवर्क है भाई, बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है ये तो, इसको समझना बहुत ही, अगर विनेशन को ऐसे देखेंगे किधर किधर जा रही है तो समझ रहे हैं। जैसे आपके हैंड्स के अंदर लाइंस हैं, कितनी कॉम्प्लिकेटेड है ना वो सारी लाइंस की पता नहीं चलता कोई किधर को जा रही है किधर। तो ये तो कॉम्प्लिकेटेड टीचर जो होते हैं उनको समझना बहुत मुश्किल होता है। तो वो क्या होते हैं, कॉम्प्लिकेटेड वाला सिस्टम है उनके अंदर रेटिकुलेट, ठीक है। ऐसे आप इसको थोड़ा सा कोरिलेट करके याद कर लेना, अगर आपको भूल जाएगा, मुझे पक्का पता है भूल जाता है, ये छोटी सी चीज़ है लेकिन भूल जाती है। फाइब्रस रूट के अंदर अगर प्लांट के अंदर फाइब्रस रूट है तो पैरेलल विनेशन है उसके अंदर बेटा। एग्जाम्पल आप पीछे भी देख के आए हो, कोई भी एग्जाम्पल आप दे सकते हो। क्लियर हो गया है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगर लीफ है आपके पास रेटिकुलेट विनेशन, तो आप बताओ, अभी ये तो बहुत इजी हो गया, रेटिकुलेट विनेशन के लीफ कैसे हो, सॉरी रूट्स कैसी होगी, टैप रूट होगी, टी होगी। रेटिकुलेट मीन्स कॉम्प्लिकेटेड विनेशन, वो कौन होते हैं, टी वाले होते हैं, T means tap root. Clear? तो बहुत ही इजी था ये। Is it possible for you to find out whether a plant has tap root और a fibrous root by looking at the impression of its leaf on a sheet of a paper? अगर आपके पेपर पे कोई लीफ बना हो, क्या उसको देख के आप बना बता सकते हो कि उस प्लांट के अंदर कौन सा रूट सिस्टम है? इजीली आप बता सकते हो। आपके पास ना ये दो लीफ बनाए हैं मैंने, एक ये बना है, एक वो बना है। तो थोड़ा सा ये वाला तो हम बहुत बार बना चुके हैं, है कि नहीं, मैंने कितनी बार ड्रॉ कर लिया। तो आपको ये पता, पता चल गया कि ये हमारे पास लीफ बने हैं। तो इनका जो लीफ को देख के आपको क्या पता चल रहा है इनकी रूट्स के बारे में। अगर किसी के अंदर ऐसे पी वाली विनेशन है तो वो उसकी रूट कौन सी होंगी बेटा? एफ वाली मीन्स फाइब्रस। अगर किसी के अंदर रेटिकुलेट विनेशन है, रेटिकुलेट कौन सी विनेशन है? कॉम्प्लिकेटेड, तो उसकी रूट कौन सी होने वाली है? टी वाली। तो समझ आ गया। यस ऑफ कोर्स हम लीफ को देख के बता सकते हैं कि उसके अंदर कौन सा क्या है, रूट सिस्टम है। अगर रेटिकुलेट विनेशन है तो उसके अंदर टैप रूट होगा, अगर फाइब्रस रूट है तो विनेशन पैरेलल होगा। आप अच्छे से इसको समझ लें क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस में सेम ही चीज़ें घुमा घुमा के पूछी जा रही हैं आपको। नेक्स्ट है what are the parts of a flower. कोई फूल है उसके पार्ट्स के बारे में बताना है आपने, कौन कौन से पार्ट्स होते हैं। देखो बेटा हमारे पास यहाँ पे जो ग्रीन वाला पार्ट है इसको हम सेपल बोल देते हैं। जो कलर वाले पत्ते होते हैं फूल के अंदर, जैसे पिंक होते हैं, मैरीगोल्ड के येलो होते हैं, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट से फूल हैं जिनके पत्ते भी डिफरेंट कलर के होते हैं, तो वो कलर वाले पत्ते होते हैं पेटल। इसके अंदर जो मेल पार्ट है भाई, फीमेल मेल पार्ट होता है ना फूल के अंदर, तो उसको हम स्टेमल बोल देते हैं, ये मेल वाला पार्ट है। जो फीमेल पार्ट है वो पिस्टल होता है। आगे जो मेल पार्ट है ना उसको हम थोड़ा सा इधर लेके आते हैं और देखें कि ये मेल पार्ट है क्या एक्चुअली। मेल पार्ट का जो ऊपर आपको ऐसे येलो सा लोब दिखाया है उन्होंने, इसको हम येलो ही कर देते हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। ऐसे ये येलो सा जो लोब है और उसके बाद ऐसे जो इसकी ये डंडी है ऐसे बनाई है, ठीक है ना। सेम ही डायग्राम मैं ले रही हूँ ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो बेटा। तो ये ऊपर वाला जो पार्ट है ना इसको हम बोल देते हैं एंथर, और ये इसकी जो डंडी है इसको हम बोल देते हैं फिलामेंट। तो ये दोनों ही मिलके क्या बना रहे हैं, प्लस कर दो इनको तो इक्वल आ गया हमारे पास stamen. Stamen means male part of the flower. चलें अब देखें दूसरा, ये अभी फिर इसको येलो ही ड्रॉ किया उन्होंने, फीमेल पार्ट भी ऐसे बनाया उन्होंने, ठीक है, ऐसे करके थोड़ा सा, चलो सिमिलर मैं नहीं बना पा रही हूँ, ऐसा है ये सारा पार्ट फीमेल। तो देखें इसके कौन कौन से पार्ट्स हैं। फीमेल पार्ट है जो ना बेटा, इसका जो ऊपर वाला पार्ट है इसको हम स्टिग्मा बोलते हैं, ठीक। ये होता है डंडी इसकी स्टाइल। तो ये जो राउंड सी स्ट्रक्चर है इसको हम ओवरी बोल देते हैं, ठीक है। तो ये स्टिग्मा स्टाइल ओवरी, ये पूरा ही जो पार्ट है ना इसको हम, ये सभी को प्लस कर दो तो ये इक्वल किसके आ गया, पिस्टल, ठीक। तो ये female part of the flower है। तो सभी के नेम आप लिखोगे जब आपको पूछा जाए। नेक्स्ट है from the following plants which of them have flowers. इतने सारे प्लांट्स दिए हैं, इनमें से हमने चूज़ करने हैं कि कौन से ऐसे प्लांट हैं जिनको फूल लगते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिस्ट आपको दी है, तो आप भी देख लो। ग्रास को तो नहीं फूल लगता, देखा ही नहीं है हमने कभी। मेज़, वीट, इनको कभी फूल नहीं दिखा हमें। चिल्ली के अंदर जो मिर्च होती है आप यूज़ कर रहे हो, ग्रीन चिल्ली, ठीक है ना, उसको फूल लगता है वाइट सा, टमाटो को भी फूल लगता है येलो सा, ऐसे तुलसी को भी लगता है, बहुत छोटे होते हैं इसके फूल, ठीक है। उसके बाद हमारे पास मैंगो को फूल लगेगा, जामुन है, गुआवा है, पोमेग्रेनेट है, पपाया है, बनाना है, लेमन है, ठीक है। इनको क्या है हमारे पास फूल लगते हैं, ठीक है। तो इनकी लिस्ट यहाँ पे गिवन है। ये क्वेश्चन रेयरली ही पूछा जाता है, फिर भी चलो आप पढ़ लेना। Name that part of plant which produces food, name this process. हमने वो पार्ट बताना है प्लांट के अंदर जो फूड बनाता है और प्रोसेस का नेम बताना है जिससे प्लांट अपना फूड बनाते हैं। आपको पता होगा इसका आंसर क्योंकि आप बहुत बार पढ़ के आए हो, बहुत इजी क्वेश्चन है ये। The part of plants which prepare food is the leaf. Leaf क्या करता है? फूड को प्रिपेयर करता है। Leaves of plant prepare food in the presence of sunlight. The process of making food by utilizing water and carbon dioxide in the presence of sunlight is called photosynthesis. कौन सा प्रोसेस है बेटा? फोटोसिंथेसिस। और कौन से पार्ट में फूड बनता है? लीव्स में बनता है। Clear? In which part of a flower you will find the ovary. हम कौन से पार्ट में ओवरी देखते हैं? हम पीछे भी डिस्कस करके आए, जो पिस्टल पार्ट है बेटा, फीमेल पार्ट है, उसके अंदर हम क्या देखते हैं? ओवरी देखते हैं। जो ये राउंड सी स्ट्रक्चर है ये ओवरी है, ठीक है। तो आप सीधा इसका आंसर लिख दोगे पिस्टल। नेक्स्ट है name two plants in which one has joined sepals and other has separate sepals. हमने कोई दो ऐसे प्लांट बताने हैं जिसके अंदर सेपल्स ज्वाइंट हैं और कुछ ऐसे प्लांट्स बताने हैं जिनकी सेपल्स सेपरेट हैं। मैंने पीछे आपको बिगनिंग में कोई एक क्वेश्चन आया था, फर्स्ट क्वेश्चन में ही हमने ज्वाइंट और सेपरेट सेपल्स की बात करके आए, तो यहाँ पे कोई दो प्लांट्स के नेम बताने हैं जिसके अंदर सेपल ज्वाइंट है। एक तो है हिबिस्कस चाइना रोज़, बहुत कॉमन है ये। उसके बाद प्रीविंकल आपके पास सदाबहार का जो फूल है, इनकी जो सेपल्स हैं जुड़ी होती हैं एक दूसरे से। उसके बाद है बेटे सेपल सेपरेट, बिल्कुल अलग अलग फ्री सेपल्स किसके अंदर मिलती हैं, जैसे कि रोज़ है, मैग्नोलिया का ये प्लांट है जिसके अंदर हमारे पास क्या है, सेपरेट सेपल्स हैं। ये है हमारे पास बेटा। अब आ गए हैं क्वेश्चन एक्स्ट्रा वाले जो आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आपने अच्छे से सुनना है और समझना है और याद भी करना है। अगर आपने चैप्टर अच्छे से नहीं पढ़ा है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप ये वीडियो पूरा देखोगे तो आपका पूरा चैप्टर ही इसके अंदर कवर होने वाला है। वो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे क्या की हैं, अकोमोडेट की हैं, ताकि आपका जो चैप्टर है अगर आप अच्छे से नहीं सुने हो या पढ़े नहीं हो तो भी आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएं।
ठीक है बेटा, तो देखें what is the first question, how many kinds of plant are there. हमारे पास कितने काइंड के प्लांट्स हैं? यूजली आपकी बुक के अकॉर्डिंग आंसर गिवन है कि थ्री काइंड के प्लांट्स हैं, जैसे हर्ब्स हैं, श्रब्स हैं, ट्रीज। तीन टाइप के हमारे पास कैटेगरीज आती हैं प्लांट्स की। हर्ब्स क्या होती हैं? वो छोटे छोटे से प्लांट्स होते हैं बेटा, जिसकी जो सॉफ्ट ग्रीन स्टेम होती है, छोटी सी स्टेम, जैसे मिंट है, आपने देखा हो पुदीना, ठीक है, जब कोरिएंडर की स्टेम देखिए कितनी पतली होती है, सॉफ्ट होती है, इसे आप चाकू से भी इसको इजीली काट के फिर सब्जी में डालते हो ना, कोरिएंडर धनिया कितनी सॉफ्ट होती है उसकी स्टेम, तो ये हर्ब्स में आ जाते हैं छोटे छोटे से प्लांट। श्रब्स क्या होती हैं? श्रब्स अगर आप देखो ना तो इनकी जो ब्रांचेज, मान लो ये श्रब की स्टेम है, मोस्टली इनकी जो ब्रांचेज हैं ना नीचे ही होती हैं, ज़्यादा ऊपर नहीं होती हैं, नीचे नीचे होती हैं ब्रांचेज, ऐसे बुश टाइप बन जाता है, वो एक झाड़ी सी बन जाती है। लेकिन इनकी जो स्टेम होती है हार्ड होती है एज़ कंपेयर टू हर्ब्स। अगर हम धनिए की स्टेम देखो तो बहुत सॉफ्ट है, लेकिन श्रब देखें तो उसकी स्टेम थोड़ी हार्ड होगी, मोटी नहीं होगी ज़्यादा, अभी बहुत ज़्यादा इतनी मोटी स्टेम है, नो, स्टेम बहुत पतली ही रहेगी, नॉर्मल सी होगी। मिडल में हम इसको देख लेंगे कि सेंटर वाला आ गया, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं, बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं, एक सेंटर में, क्लियर। तो वो श्रब्स में आ जाती हैं। जैसे बेटे रोज़ प्लांट है, ऑरेंज प्लांट है, इनकी अगर आप स्टेम देखो तो बहुत ज़्यादा थिक नहीं होती हैं, हार्ड होती हैं कि इतनी इजीली टूट भी नहीं है कि आप एक नाइफ़ लेके उसको ऐसे कटने बैठ जाओ, थोड़ा उसको काटने में थोड़ा आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा, हार्ड होती है इसकी जो स्टेम होती है, ठीक है। तो ब्रांचेस मोस्टली बेस पे ही निकलती हैं, ज़्यादा ऊपर जाके नहीं आती हैं ब्रांचेस भी, नीचे से ही शुरू हो जाती हैं ब्रांचेस निकलनी। तो ऐसे प्लांट श्रब्स के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। आपको कोई और एग्जांपल पता है तो वो भी आप लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट है what are trees. Trees क्या होते हैं? ट्रीज देखे बहुत हैं लेकिन कभी डिफाइन नहीं किया हमने इनको, है कि नहीं। तो देखो यहाँ पे साइंस में आपको ये भी क्वेश्चन आ गया कि ट्रीज को कैसे डिफाइन करना है। होते क्या हैं ट्रीज? बेटे ट्रीज जो होते हैं ये टॉल होते हैं, पता ही है आपको। इनके स्टेम बहुत थिक होती है और इनकी जो ब्रांचेज हैं ऊपर होती हैं। आपने देखा ना इतनी मोटी सी इसकी क्या हो जाएगी, ये स्टेम है ऊपर जाके इसके ऊपर ऐसे पूरा क्राउन बन जाता है क्योंकि सारी ब्रांचेस इसके ऊपर जाके होते हैं, तो ये ट्री होते हैं। ट्री में जो ब्रांचेज हैं अपर पार्ट में ही होती हैं as compare to ground. Such plants are called tree. Mango है, नीम है, कोई भी आप लिख सकते हो। डिफाइन पिटियोल, पीछे हम डिस्कस करके आए हैं पिटियोल के बारे में कि जो लीफ है उसकी जो डंडी है जिससे वो स्टेम से जुड़ता है उसी को तो क्या बोला जाता है, पिटियोल बोलते हैं, स्टॉक सिंपल आप जिसको बोल देते हो। नेक्स्ट है वेन्स क्या होती है, ये भी आपको पता ही कि जो लीफ के अंदर लाइंस होती हैं, जैसे आपके हाथ के अंदर जैसे लाइंस हैं, ऐसे पत्तों की भी बेचारे की लकीरें हैं, यहाँ पे पत्तों के अंदर भी वेन्स है, उसको वेन्स बोल देते हैं। हाथों की लकीरों को क्या बोलते हैं, पता है आपको? तो ये भी देखो एक क्वेश्चन मैंने आपको पूछा है, अगर आपको पता है तो ज़रूर कमेंट करना। What is midrib? Midrib क्या होती है बेटा? आपको ये भी लीफ का ही पता है। लीफ की जो सेंटर वाली मोटी सी लाइन है ना, थिक वेन, उसको तो हम बोलते हैं midrib. Centre, mid means middle वाली। The vein in the middle of the leaf is called midrib. Clear है? ये छोटा सा ही क्वेश्चन लेकिन पूछ सकते हैं आपको टीचर। लीफ विनेशन क्या है? जो डिज़ाइन है ना लीफ के अंदर, ये वाला बहुत आपने पीछे बना के आए हैं। एक तो ये वाला पूरा नेटवर्क वाला डिज़ाइन और दूसरा डिज़ाइन कौन सा है? पैरेलल वाला डिज़ाइन, ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके। और कभी बनाना वाला लीफ देखा है आपने? यहाँ पे वो भी बनाती हूँ अभी आपको सारे ये आ जाएंगे। इसको ग्रीन ले लेते हैं, ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा, है कि नहीं? ये लीजिए, ऐसे पत्ते तो ज़रूर देखे हैं हमने। ये सारे डिज़ाइन हैं क्या भाई? ये डिज़ाइन है विनेशन, इन्हीं को तो बोल देते हैं लीफ विनेशन। जो डिज़ाइन है वेन्स के द्वारा पत्तों के अंदर, वो विनेशन है बेटा। तो the design made by veins in leaf is called leaf venation. आप ड्रॉ करके भी बता सकते हो कितने टाइप का लीफ विनेशन है। Two type, parallel and reticulate. What is transpiration क्या होता है? ये प्रोसेस है, आपको पता ही है कि जो लीफ होते हैं उनमें से जो पानी है ना ये उड़ता है, वेपर्स बन बन के, भाप बन बन के। गर्मी में ज़्यादा ये इवेपोरेट होता है एज़ कंपेयर टू विंटर्स, क्योंकि गर्मी में जल्दी पानी क्या हो जाता है वेपर में कन्वर्ट। तो गर्मियों में तभी तो बोला जाता है कि पानी ज़्यादा दो प्लांट्स को सूख जाते हैं, बेचारे मर जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनमें से सारा पानी बाहर निकल जाता है। तो the process by which water comes out from the leaf in the form of vapour is called transpiration. इस प्रोसेस को ट्रांसपीरेशन का नाम देते हैं, ठीक है। How many type of leaf venation are there? आपके पास कितने टाइप के लीफ विनेशन है? ये आंसर तो अभी आपको रट जाना चाहिए बेटा, reticulate and parallel venation. What are the raw material for photosynthesis? जो प्रोसेस है फूड बनाने का प्रोसेस, उसके बीच उसके अंदर हमें कौन कौन सा रॉ मटेरियल चाहिए? तो सनलाइट है, वाटर है, कार्बन डाइऑक्साइड है, क्लोरोफिल भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। क्लोरोफिल के बिना तो सनलाइट को पकड़ा नहीं जाएगा, क्लोरोफिल होना बहुत ज़रूरी है। तो ये सारे ही रॉ मटेरियल हैं हमारे पास। What are tap roots? Tap roots कौन सी होती हैं? टैप रूट हम पीछे पढ़ के आए कि the root in which one root is main root and other are the lateral roots, जो साइड में निकलती हैं, जो प्राइमरी सेकेंडरी, वो क्या है, इसकी लेटरल रूट्स होती हैं। तो ऐसा सिस्टम जो होता है वो टैप रूट होता है बेटा। Name two plants which have fibrous root. कोई ऐसे प्लांट लिख देने हैं हमने जिनके अंदर फाइब्रस रूट है। कौन से प्लांट आप देख लो ना जिनकी लीफ की पैरेलल विनेशन हो, क्योंकि रूट्स तो हमें दिखती ही नहीं ज़्यादातर। तो आप लीफ के अगर देखें किसी प्लांट के पैरेलल लीफ, तो वही प्लांट के नेम आप गिवन कर सकते हो। यहाँ पे जैसे वीट प्लांट है, मेज प्लांट है, ग्रास भी लिख सकते हो। इनके लीफ के अंदर पैरेलल विनेशन है तो रूट तो फाइब्रस ही होंगी, ठीक है बेटा। What are fibrous root? होती क्या है फाइब्रस रूट? फाइब्रस रूट में कोई मेन रूट नहीं होती, ऐसे कोई मेन कुछ नहीं है उसके अंदर भी, कोई लीडर कोई नहीं है उसके अंदर। तो यहाँ पे ना एक ही पॉइंट से बहुत सारी रूट्स निकलती हैं, ये एक दो तीन चार पता नहीं कितना, एक पूरा ना झुंड बन जाता है ऐसे, तो ऐसा रूट सिस्टम हो जाता है फाइब्रस, ठीक है। The root which do not have any main root but all roots are similar, सभी सिमिलर हैं और राइज फ्रॉम सेम पॉइंट, एक ही पॉइंट से निकलती हैं सारी, ठीक है। तो ऐसा सिस्टम हो जाता है बेटे fibrous root. What are petals, why are they generally coloured? Petals क्या होती हैं, ये कलर वाली क्यों होती हैं यूजली? तो बेटे जो पेटल्स होती हैं ये बिग होती हैं as compare to sepals, big leaf like structure present in flower, ये कलर वाले जो होते हैं। Petals are coloured so as to attract insects for pollination. Petals colour होती हैं ताकि वो इंसेक्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सके। आपको भी तो अच्छे लगते हैं फूल, बहुत सुंदर लगते हैं जब पिंक रेड, ठीक है, ऐसे बहुत अट्रैक्ट हो जाते हैं हम फूलों को देख के, मन भी बड़ा खुश हो जाता है। किसी गार्डन में जाते हैं तो ऐसे इंसेक्ट भी बहुत खुश हो जाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कलर के फूल देखते हैं तो उनके ऊपर मंडराते हैं, तितलियाँ आ जाती हैं, तो वो हेल्प करते हैं प्लांट्स की, ठीक है, पॉलिनेशन के अंदर। ये पॉलिनेशन आप पढ़े हो चैप्टर के अंदर भी प्रोसेस है हमारा जिस जो रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है, ठीक है। What are sepals, what are their functions? Sepals क्या हैं, इनके फंक्शंस क्या हैं? जो ग्रीन कलर के लीफ होते हैं फूल के अंदर नीचे, अभी यहाँ पे, यहाँ पे हम बनाएंगे, जैसे नीचे फूल है कोई, उसके नीचे जो ग्रीन कलर के लीफ हैं ये सेपल्स होते हैं। इनका काम क्या होता है बेसिकली, ये क्या करती हैं, फूल का जो बड स्टेज है, जब भी फूल खुला नहीं है तो ऐसे ये सेपल्स पूरी क्या होती हैं, बंद होती हैं। जब ऐसे बड आपने कोई देखी हो तो ऐसे पूरा बंद होता है, ये फूल के अंदर जो पार्ट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करता है जो फूल बड स्टेज में होता है, ठीक है, अंदर, ताकि वो अच्छे से मैच्योर हो तभी बाहर निकले। अगर सेपल नहीं होंगी तो अच्छे से जो पेटल्स हैं या उसके अंदर जो स्टेमन है या पिस्टल है अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगा, कोई इंसेक्ट आएगा खाकर चला जाएगा, है कि नहीं। तो सेपल क्या है उनको छुपा के रखती है ताकि वो अच्छे से बड़े हो जाएं, फिर बाद में बाहर निकलें जब वो बड़े हो जाएं, ठीक है ना। तो ये प्रोटेक्शन देती है भाई, सेपल वैसे ही नहीं लग जाती फूलों के अंदर, इसका काम बहुत ज़्यादा है, ठीक है बेटा। Next one, name the various parts of the pistil. हम पीछे भी पढ़ के आए हैं, यहाँ पे स्टिग्मा के स्पेलिंग ठीक कर लेने हैं बेटा। आपको पिस्टल के पार्ट्स पता हैं, ये स्टिग्मा है, ये स्टाइल है और ये ओवरी है। ये फर्स्ट स्टिग्मा आ गया, ये बेटा स्टाइल आ गया, ये ओवरी। इनके पार्ट्स हमने लिखने हैं, अलग से भी पूछा जा सकता है।
What are ovules? Ovary के अंदर ना, जो अभी पीछे देखी ओवरी, ये स्टिग्मा स्टाइल ओवरी, ये तीनों को इकट्ठे ही बनाते हैं। इसके अंदर जो बीड्स लाइक स्ट्रक्चर्स हैं ना, इसे इनको अव्यूल बोल देते हैं, ठीक है। इसको क्या बोल देते हैं? एव्यूल। इन एव्यूल के अंदर ही तो सारा मेन क्या होता है, एग होता है, फिर सीड बनता है। इसका बहुत रोल होता है सीड फॉर्मेशन के अंदर। मीन्स आपको पता होना चाहिए कि जो ओवरी है ना, उसके अंदर जो बीड लाइक स्ट्रक्चर्स होती हैं वो होते हैं ovules. What are the parts of stamen? हम पीछे भी देख के आए कि जो स्टेमन है उसके टू पार्ट्स हैं, एक एंथर होता है, दूसरा क्या होता है, फिलामेंट। ऐसे करके नीचे जो डंडी है वो फिलामेंट है, ये ऊपर वाला एंथर, इसके टू पार्ट्स होते हैं बेटा। तो ये आपको अलग से भी पूछा जा सकता है क्वेश्चन। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, व्हाट आर क्रीपर्स? क्रीपर्स क्या होते हैं? ऐसे प्लांट जिनकी स्टेम बहुत वीक होती है, वो अपराइट नहीं, मीन स्ट्रेट खड़ी नहीं हो सकती स्टेम, मोस्टली वो ग्राउंड पे ही फैल जाती हैं, खेत के अंदर नीचे नीचे ग्राउंड के साथ चलना शुरू कर देती हैं, ऊपर को तो हवा में नहीं जा सकती हैं। जैसे वाटरमेलन, पंप, क्योंकि इनके फ्रूट्स भी बहुत हैवी होते हैं बेटा। अगर हम इनको सपोर्ट देकर भी ऊपर अपराइट करेंगे तो फ्रूट इतना हैवी होता है कि वो सपोर्ट भी उनको इतना अच्छे से पकड़ नहीं पाएगी, ठीक है ना, टूट सकती है ये स्टेम। क्लाइंबर्स क्या होते हैं? क्लाइंबर्स जो क्लाइंब कर सकते हैं with the help of support. तो ऐसे प्लांट जो कोई नेबरिंग स्ट्रक्चर की हेल्प से क्या कर सकते हैं, क्लाइंब करते हैं, तो ऐसे क्या होते हैं प्लांट्स, क्लाइंबर्स। ये बहुत वीक स्टेम होती है, इनकी लॉन्ग स्टेम होती है। हम बिगनिंग में भी देखे थे, मनी प्लांट है, ग्रेप्स की जो वाइन है, जो ग्रेप्स की आपने देखी है प्लांट की, तो ये हमारे पास क्लाइंबर के अंदर आ जाते हैं। तो ये है हमारे पास आपका चैप्टर 4। आई होप आपको सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गए हैं। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो। I hope you like this video. Thank you so much.